26 वाश्लोक है पुत्र गीता से गाउं में रहने पर स्त्री और पुत्र आदि में जो आ सकती होती है वो पुरुष को बांधने वाली रस्सी जैसी है पुण्यात्मा ही इसे काट कर निकल पाते हैं पापी पुरुष इसे नहीं काट पाते हैं तो पुछा गया है कि उध्रत करते हुए कि पुरुष आत्मा ही होते हैं जो बंधनों को काट लेते हैं तो हमें समझाईए कि मैं इस बात को अपने जीवन में कैसे देखूं जहां मैं कई तरह की स्थितियों से परिशान होने लगती हूं पुर्ण्यात्मा होते हैं जो बंधनों को काट लेते हैं उल्टा करके समझी एकदम आसान हो जाएगा और कोई पुर्ण्य होता ही नहीं बंधनों को काटने के लाबा देखिए पाप और पुर्ण्य तो सिध्धान्त हैं परिभाशाएं हैं पाप और पुर्ण्य का अपने आप में कोई आधार भूत अनुभाव आपको हो नहीं सकता बात समझ में आ रही है जब तक आपने सुना पढ़ा लिखा ना हो कि अमुक काम पाप है अमुक काम पुर्ण्य है तब तक आप अपने आप से नहीं कह पाएंगे ये पाप है ये पुर्ण्य है इसलिए पाप और पुन्य की परिभाशाएं भी देश और काल के हिसाब से बदलती रहती है जो आज पाप है वो बाद में पाप नहीं होता आज भी जो एक देश में एक धर्म में पाप है वो दूसरे देश में, दूसरे धर्म में, दूसरी स्थित में पाप नहीं होता, तो पाप और पुन्य अपने आप में कोई आधारभूत अनुभव नहीं होते, अनुभव हमेशा होता है बंधन का, बंधन ज्यादा मौलिक बात है, पाप पुन्य मौलिक बात नहीं है, पाप उसको खाए ले रहे हो तो यह बुरी बात है, बुरी बात है आप उसे बताओगे ना बुरी बात तो वो समझेगा कि यह बुरी बात है लेकिन आप बच्चे को उठा लो और उसे गोद में कसकर भीच लो तो आपको उसको बतानो नहीं पड़ेगा कि ये बुरी बात है, वो खुदी चिलना पड़ेगा, बंधन का अनुभाव होता है, पाप पुर्णे का अपना कोई अनुभाव नहीं होता, सिध्धान तर अनुभाव तो अलग अलग चीज है, बात समझ रहे हैं, तो बंधन से शुरू करिए, क्योंकि बंधन आप जानते ह क्योंकि वो आपके अनुभाव में है, बंधन माने दुख, बंधन माने छटपटाहट, वो मनुभाव करते हैं, तो बंधन से शुरू करिए और कहिए, कि जो बंधनों को बढ़ाए, सो पाप जो बंधनों को काटे, सो पुर्णे, जो बंधनों को बढ़ाए, सो पाप पु आपको मिलेगी नहीं, आप इसके अलावा कोई परिभाशा तलाश हैंगे, तो तलाश की यही मिलेगा कि ऐसे ऐसे काम करो तो पाप होता है, ऐसे ऐसे काम करो तो पुर्णे होता है, वो बातें कुछ हद तक सही होती हैं, कुछ स्थितियों में सही होती हैं, पर वो बहुत नहीं जाती है और बहुत बार तो बिल्कुल गलत भी होती है समझरे हो बात को क्या पुण्य है तुम्हारे लिए कभी भी किसी भी जगह किसी भी पल जो कुछ तुम्हें बंधन से बचाता हो वो पुण्य है बे खटके बे शक बे जजख्यक वो काम कर डालना और किसी भी स्थित में किसी भी जगह पर जो भी चीज तुम्हें और ज्यादा बांद देती हो कस देती हो, जखड़ देती हो भी गलतेती हो सीमित कर देती हो जान ले न वही पाप है उस पाप से बचना मुझ में आ रही ही बात यहाँ पर जो श्लोक उध्रत है वहाँ प्रसंग क्या है मिधावी के पिता जी कह रहे हैं कि भई तुम रुको यहीं पर गाओं में शादी ब्या करो स्तरी घर आएगी बच्चे पैदा करना तो उसका उत्तर है यह या उत्तर के उसके हिस्सा है यह कि गाओं में रहने पर श्तरी पुत्र आदी में जो आ सकती होती है वही तो रसी के समान है बांधती है पुन्यात्मा पुरुष इस रसी को काट कर निकल जाते हैं और पापी पुरुष इसमें फस जाते हैं का समझ मारी इसका मतलब यह नहीं है कि होरत में कोई बुराई है छोटे अच्चों में कोई बुराई है वह समाद्च शुरू कर देना इसका मतलब यह है कि उनसे तुम्हें जो आसक्त होती हो गड़बड है जो रिष्टा बनाने के लिए कहा जा रहा है इस्तिरी से, वो रिष्टा गडबड़ है, वो रिष्टा ही भोक का है, देख नहीं रहे हो, क्या बोल रहे हैं पिताजी, तर्क क्या है पिताजी का, कि तुम विवाह करो और पितरों को सद्गति देने के लिए पुत्र पैदा करो, अभी रिष्टा बना भी नहीं, अभी इरादा पहले ही पक्का है, लड़की आएगी, और उसको गर्भवती करूँगा, और बच्चा पैदा करूँगा, ये अशलील बात है, और क्या शब्द कहूं उसके लिए, ये इरादा ही विक्रत है, वल्गर है, और ये बात तुम किसी इस्त्री से उसके मुँपर क्या भी नहीं सकते, तुम जाओ किसी से बोलो, क्यों मैं तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ, क्योंकि अपने पितरों की सद्गति के लिए मुझे पुत्र चाहिए, फिर देखना क्या होगा, तो भले ही पिताजी पीछे से ये चावी भर के भेजें, कि पुत्र पैदा करना है और पितरों की आत्माओं को शानती नहीं मिलेगी, तो चलो लड़की खोचते हैं, पर ये तुम भी जानते होगी लड़की से उसके मूँ पर ये नहीं बोल पाओगे, उसके मूँ पर तो ये बोलोगे, मैं तुझसे प्रेम करता हूँ, और मैं तुझ पर जान दे दूँगा, दिलरुबा है, जाने तमना है, वो मेरी प्रेसी, सो बाते बोलोगे, और भीतर आघ तम मिलेगी जब बच्चा पदा करेंगे, काई भाई, पितरों थे भी तो बच्चा पदा किया था न, अगर बच्चा पदा करने ते शानती ओती तो उनने पहले ही निल गई chance है, वो अभी भी आशान ट यो relação, तुम्हे नहीं है इस वो अशानत है शिद्ध क्या हो रह कि तभी अशान्त है, क्या कर्टूत है, उन्हें तुम्हें पैदा किया, जब तुम्हें पैदा करके वो अभी तक अशान्त बैठे हैं, तो तुम बच्चे पैदा करके उन्हें शान्त कैसे कर दोगे, पर इसी तरीके के तर्क चल रहे हैं, और ऐसे तर्कों को मानने वाले भ स्वार्थ है क्या थोड़ी बहुत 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 करो फिर तर्क मान लो क्योंकि तर्क मानोगे नहीं तो औरत मिलेगी कैसे दिखाओ यही कि नहीं वो तो हमारा मानने को इरादा नहीं है मुह में रजुल्लाद आप रखा है मजा आई रहा है और चेहरे पर ऐसा दिखा रहे हैं बड़ी कड़वाहट है यहां रस जा रहा है भी तेरी भीतर मन में हाँ हाँ ठीक है आप कहते हैं तो करे लेते हैं बात समझ में आ रही है कुछ मुस्कराए फिलकर पूचा है कि अपने जीवन में कैसे इस बात को देखूँ अपने जीवन में कुछ और मत देखिए बंधन देखिए जहां कहीं भी बंधन हैं समझ लीजिए वहां पाप है बंधन पाप है और बंधन चुनाव हैं पाप पुन्ड आपके चुनाव की बात है बहुत बड़ा बंधन byłेकर फिल्कावृ कुषिक प्रादा लगए जो ज़्यादा क्यों चुनने जो जन्म से ही मिलगाइ ओपर्याप्त नहीं है रहा है पहला काम तो ये करना है कि बंधन बढ़ाने नहीं है दूसरा काम ये करना है जो जनम सही मिले हुए है उनको पहचानना है उनको पहचानना है महनत करकर के साधना करकर के उनसे मुक्ति पानी है यही जीवन का उद्देश है और क्या झाल झाल